तो फिल्म की शुरुआत होती है और हमें बेरी नाम की एक लड़के को देखते हैं यानि कि तब फ्लैश को वो अपने आफिस के लिए तयार था और जाने से पहले एक बेकरी पर रुखकर सेंडविच ओडर करता है तब उसके हैट के कॉल आती है जो बताती है कि एक बिल्डि की रफतार बहुत तेज थी जो से सेकंड्स में दोस्ती जगा पर पहुंचा दिया करती थी अब खेर फ्लैश उस जगा पर पहुंच आता है जहां पर चोरी होई थी वहां पर ये आकर देखता है कि हर तर्फ बहुत बुरा हाल था चार उतरफ तबाही पहली होई थी इसलि कमरे में बहुत सारे बच्चे थे जो बिल्डिंग के तबाह होने की वज़ा से नीचे गिर रहे थे लेकिन फ्लैश अपनी सूपर स्पीड और पावर का इस्तिमाल करके सबी बच्चों को बचाने की कोशिश कर रहा था यहां पर उसके बैटरी भी लो हो जाती है तब ही उ अलामत नीचे उतार लेता है इसके बाद हमें बैटमेन दिखा जाता है जो उन चोरों का अब तक पीछा कर रहा था वो अपनी बाई को डगकर मार के उन चोरों की गाड़ी के ओपर चड़ गया था अब उन सभी को मार मार के गाड़ी से बाहर निकाल देता है अब इनी के स लड़ाई करते हुए वो उस गाड़ी समय उस चोर के साथ पुल से नीचे किर जाता है जिसके पास पॉईजन सहरीली गैस थी बैटमेन और वो चोर पुल से लटके हुए थी तब ही यहाँ पर आती है वॉंडर वोमेन जिसने अपनी रसी फैक कर बैटमेन और उस चोर को बच आ गया था जहां पर उसको बहुत से अब बहुत डान परती है क्योंकि वो लेट हो गया था मगर खेर वो आफिस में अपना काम पुरा करता है और फिर जिसके बाद उसकी मुलाकात होती है अपनी एक पुरानी दोस्स से जो के एक वकील थी वो फ्लेश यानि के बैरी से कहत गया था कल वो अदालत में पेश होंगी और मुझे लगता है उन्हें सजाए मौत हो जाएगी ये बात सुनकर बैरी को गुसा जाता है क्योंकि वो जानता था कि उसकी मौम को उसके डैट ने नहीं मारा अब रात को बैरी दुबारा से अपना दा फ्लेश का सूट पहनता है और अपने पुराने घर के सामने जाकर खड़ा हो गया था और उस दिन को याद करने लगता है जिस दिन उसकी मौम की मौत होई थी दरासल उस दिन हुआ ये था कि उसकी मौम खाने में कुछ नया बनाने वाली थी जब वो मार्किट से सामान लेने गई तो वो टमेटो कैच को बेशती है क्योंकि टमेटो कैचप उस रेस्पी के लिए बहुत जरूरी था अब बैरी के डैट टमेटो कैचप लेने मारकिट चले गई और बैरी खुद अपने कमरे में आ गया था कुछ देर के बाद बैरी को अपनी मौम के चिलाने की आवाज आई जो उसने बाहिर आ कर देखा तो उनके घर में चोर आ गए थे जो बैरी की मौम को चाकू मारकर वहां से भाग जाते हैं पर साथ ही वहाँ पर उसके डैट भी आ गए थे मकर चाकू लगने की वज़ा से उसकी मौम की मौत हो गई तब ही उदर पुलिस प्या जाती है जिने देखकर ये लग रह था कि बैरी की मौम को बैरी के डैट ने मारा है क्योंकि उसकी मौम की पास उसके डैट बैटी थी और यही वज़ा थी पुलिस उन्हें पकड़कर अपने साथ ले गई अब कहानी दुबारा से प्रेजेंट यानि के मौजूदा दोर में आती है बैरी यानि की जो अब दफ अब वो भागते भागते उसने टाइम ट्रैवल कर लिया था वो एक अलगी दुन्या में पहुंच जाता है जहां पर उसे अपनी माजी में हुए सभी हाथ से याद आने लगते हैं जिसे चाहता तो वो बदल भी सकता था मगर खैर वो दुबारा से अपनी दुन्या में आ और आकर अब वो सीता बैटमेन के पास चाता है उसे कहता है अगर पास्ट में मेरी मौम मरी ही ना होती तो आज मेरे टैड को जेल ना होती क्यों ना मैं इन सब चीजों को पास्ट में जाकर दुबारा से सब कुछ ठीक कर दूँ मैं बदल तो इन चीजों को बैटमैन कहता है फलेश ऐसा करना बेवकूफी होगी क्योंकि अगर हमारी जिंदकी में ऐसे हाथ से पेश ही ना आते तो आज हम कभी भी इस मुकाम पर ना होते अगर तुम्हारी मौम की मौत ना हुई होती तो तुम दफलेश ना बनते और ठीक ऐसे ही अगर मेरे मॉम डैट ना मरते तो मैं कभी बैट मैन ना बनता इसलिए जो हो गया उसे बुला दो ऐसे टाइम के साथ छेड़ छाड़ करना बहुत भारी पर सकता है मगर फ्लेश फिर भी बैट मैन की बातों पर यकीन नहीं करता वो अपना सूट पहनता है और अपनी बिचली जैसी रफ़तार का इस्तिमाल करके बहुत जोर जोर से भागता अपने पास्ट माजी में पहुँच किया था जिब उसकी मॉम मार्किट में रेसिपी का समान लेने आई थी अब वहाँ पर चाकर वो करता ये है उसने अपनी मॉम की बास्किट में टमैटो कैचप को रख दिया था ताकि जब वो घर जाएं तो उनके पास टमैटो कैचप हो और उसकी मॉम उसके डैट को फिर घर से बाहर कैचप लेने ना भीजें और इस तरह उनका गर अकेला भी नहीं होगा उनके घर में कोई चोर भी नहीं आएगा इस तरह से उसकी मॉम की मौत भी नहीं होगी उसके डैट को भी पुलिस लेकर नहीं जाएगी अब ये सब कुछ ठीक करने के बाद फ्लेश तुबारा से अपनी स्पेड से भागता हु अपने टाइम यानि के अपने प्रेजेट में जा रहा था तब ही उसे एक अजीब सा आग्मी मुका मारता है और फिर जिसके बाद फ्लेश अपने ऐसे टाइम में चला गया था जब वो ठारा साल का था वहां पर पहुंचकर वो अपने घर जाता है और अपने मॉम डैट से मिलकर बहुत खुश होता है उसे लग रहा था कि उसने अपने मॉम के पास्ट में जाकर सब कुछ ठीर कर दिया है मगर तब ही वो खिड़की से देखता है इस टाइम का बैरी अपने घर आ रहा था अब मैं यहाँ पर आपको इन दोनों बैरी के बारे में बता दूं बैरी को दा फ्लेश बनने की पावर्स ताकते मिली थी आज का दिन बहुत खास है यानि कि आज तुम्हें पावर्स मिलने वाली है उन हर हाल में तुम्हें उन पावर्स उन ताकतों को हासिल करना होगा अगर तुमने ऐसा ना किया तो मैं भी कभी भी अपनी दुन्या में वापिस नहीं जा पाऊंगा इसके बाद अब बैरी वन बैरी टू को लेकर उस जगह पर पहुँच जाता है जहाँ पर उसे दफ फ्लेश बनने की पावर्स मिली थी बोदर असल एक लैप था यहाँ पर बैरी टू बहुत स्यदा डरा हुआ था बैरी वन उसको एक कुरसी पर बिठाता है और तबी खिड़की से जोरतार कड़कड़ाती चमकती हुए बिचली बैरी वन की अंदर से गुसरते हुए बैरी टू में आ गई थी जिसका मतलब ये था कि बैरी टू को दफ फ्लेश बनने की पावर्स मिल गई थी मगर बैरी वन ने अपनी सारी पावर्स को दिया था जिस वज़ा से अब वो अपने टाइम यानि के अपने प्रेजन में भी वापिस नहीं जा सकता था वही पर दूसरी तरफ हम इसी टाइम लाइन यानि के पास्ट वाले बैरी टू को देखते हैं जो अपनी पावर्स अपनी ताक्ते हासिल करने के बाद इतना खु जाता है कि तुम्हें अपनी पावर्स पर कापू पाना होगा जिसकी बात वहाँ पर दोनों की नजर टीवी पर पड़ती है जिसमें जनरल जॉट बता रहा था कि एक सूपर हीरो यहां तुम्हारी दुन्या में है अगर तुमने उसे मुझे वापिस ना दिया तो मैं पू करेंगे जो सूपर हीरोस का दुश्मन है क्योंकि बेरी को अच्छे तरीके से याद था उसने पास्ट में देखा था कि सूपर मैन जनरल जॉट की आर्मी के सामने अकेला पड़ चुका था उस वक्त बेरी भी अपनी दाफ फ्लैश के रूप में था लेकिन वो सूपर मैन क को ना बचा सका क्योंकि उस वक्त उसे नई नई पावर साकते मिली थी अब ये सब को जानने के बाद बेरी वन यानि के प्रेजन से आया हुआ फ्लैश यहाँ पर सभी हीरोस के बारे में सर्च करने लगता है जिससे उसे पता चला था कि इस दुनिया में तो सूपर हीरोस क कोई अता पता नहीं है कि वो कहां पर है वोंडर वोमैन को तो इस दुनिया में किसे ने देखा ही नहीं और जबकि एक्वामैन तो इस दुनिया में पैदा ही नहीं हुआ तो अब यहाँ पर बेरी टू बेरी वन को बताता है कि गौतम सिटी में एक बैटमैन रहता है पर मै उसके बारे में कुछ ज़िदा खास नहीं जानता अब ये उसे वहाँ पर अपने साथ ले गया था जहांपर जाकर बैरी वन एक बहुत पुराने बैटमैन से मिलता है और उससे सूपरमैन के बारे में पूछता है बैटमेन बताता है बहुत सालों पहले एक एलियन बच्चा एक पॉर्ट में जमीन पर आकर गिरा था मगर साइबेरिया की एक क्रिमिनल टेम उसे उठा कर ले गई और मुझे लगता है इस दुन्या का वो ही सुपरमेन है ये सुनकर बैरि कहता है तो फिर तो हमें किसी भी हाल में उसे बचाना होगा क्योंकि जनरल जॉर्ट जमीन पर आगया है अगर उसी रोका ना गया तो वो पूरी दुन्या को पर बात करतेगा और सुपरमेन के बिना तो हम जॉर्ट को भी नहीं हरा सकते अब ये तीनों बैटमेन को लेकर उसके बैट स्पेस में बैटर उस फसलिटी तक पहुँच जाते हैं जहाँ पर सुपरमेन को कैद किया गया था उदर पहुचने के बाद अब ये वहाँ पर सबको एक एक करके मार रहे थे बैरी One ने अपनी दा फलेश का सूर बैरी Two को दे दिया था क्योंकि इस वगपावर्स इस दुन्या की बैरी Two के पास थी वहाँ पर सबी सॉलजरस फलेश को मारने वाले थे उसके सामने बैरी One आ जाता है मगर इस दुन्या के फ्लेश यानि के बेरी टू ने प्रेजेंट के बेरी को बचा लिया था बेरी की हालत यहाँ पर बहुत खराब थी उसे उल्टी आने लगती है तब ही यहाँ पर एंट्री लेता है बैट मैन उसने एके करके सबी सोलजर्स को मार दिया था फिर अब यह तीनों उस जगा पर जाते हैं जहाँ पर सूपर मैन को रखा हुआ था जब यह अंदर जाकर देखते हैं तो उदर कोई सूपर मैन नहीं था बलके एक लड़की थी यह तीनों से देखकर बहुत हैरान थे तब ही वहाँ पर लाल रंग की रोशनी चलती है और साइरन बज़ने लगे थे अब जलती से बैरी उस लड़की को उठाता है और साथ ही उसका सूट पिले लेता है इसका मतलब वो सूपर गरल थी तो हुआ कुछ यूँ था कि जब बैरी ने अपने पास्ट माजी में जाकर अपनी मॉम की बास्किट में टमेटो कैचप को रखा तो इसकी उस चोटी सी गलती की वज़ा से एक नया टाइम लाइन बन गया और सूपर मैन की जगा सूपर गरल इस दुन्या में आ गई जो अ उसको बितना गुज़ा आता है कि इन लोगों ने उसे कैट किया हुआ था वो वहाँ पर एक एक सोलजर को मानने लगती है उसने सभी सोलजर का खात्मा कर दिया था जिसके बाद दोनों बैरी और बैटमैन इसे अपने साथ ले आए थे वो इसको इसका सूट पहनने को देत जिसके बाद इसको काफी देर धूप में खड़ा रखते हैं जिससे उसकी सारी पावर्स ताक्ते वापिस आ गई थी मगर जैसे ही उसकी पावर्स आती है वो कहीं पर चली गई थी उसके जाने के बाद बैरी वन समझ किया था कि अब उसे ही बैरी टू और बैटमैन के साथ मिलतर जोड का मकाबला करना होगा यहां पर उसे आइडिया आता है कि अगर वो अपने उपर फिर से बिचली किराए तो उसकी पावर्स वापिस आ सकती है अब वो बैटमैन की मशिन्स का इस्तमाल करता है जिससे अब ऐसा करने से उसकी पावर्स तो वापिस नहीं आती मग जब वो बैटमैन के पास जाती है तो देखती है उदर बैरी जखमी हालत में है उसे जब पता चलता है कि बैरी की पावर्स एक जोरतार पिचली का जटका लगने से वापिस आ जाएंगी तो अब सूपर गर्ड उसे बेहोशी की हालत में उठा कर उड़ती हुई आसमान की उन्चाईयों में ले जाती है जहां पर उसे जोरतार चटका लगता है और उसकी सारी पावर्स अब वापिस आ गई थी बैरी टोबी उसे दफलेश का सूट वापिस कर देता है फिर वो बैटमैन के एक पुराने सूट पर लाल रंग का पेंट करके अपने लिए भी एक सू बैटमैन के साथ जोर्ट की आर्मी को मार रहे थे अब सूपर गर्ड जोर्ट के साथ एक लबी लड़ाई लड़ती है दोनों एक दूसरे पर भारी पड़ रहे थे सूपर गर्ड अपने आंखों से तेज़ लीजर लाइट रोश ने निकालती है मगर जोर्ड उससे जैदा ताकतवर था उसने सूपर गर्ड को इस लड़ाई में हरा दिया था जिस वचा से उसके मौत हो जाती है इस लड़ाई में बैटमैन भी मारा गया था जिसके बाद दोनों बैरीस यानि के दोनों फ्लेश मिलकर ये फैसला करते हैं कि वो दोनों पास्ट में जाएंगे जहां से मर गये थे बैरी वन दो फ्लेश इस बात को समझ किया था कि हम अपने पास्ट के साथ छेर चार नहीं कर सकते यानि कि हमारी किसमत और उनकी भी हम कुछ भी नहीं बचा सकते मगर बैरी टू ये नहीं समझता वो बार बार पास्ट में पीछे जाकर बैटमैन और सूपर ग कराने वाले हैं ऐसा इसलिए था क्योंकि बैरी टू ने बार बार पास्ट में जाकर बैटमैन और सूपर गर्ल को बचाने की कोशिश की थी यहाँ पर इनके सामने सभी दुनियाओं के सूपर मैन भी आने लगते हैं यहीं पर वो अज़ीब आत्मी भी आ गया था जिसने कह बैरी वन उसे भी मना करता है कि ऐसा मत करो हम किसी भी चीज़ को नहीं बदल सकते लेकिन फ्यूचर टू के बैरी का दिमाग अब खराब हो गया था वो बैरी वन पर अपने हत्यार से हमला करता है लेकिन तब ही उसके सामने इस दुनिया का बैरी टू आ जाता है जिसको वो की बैरी बच गया था यानि के बैरी वन दफलेश वो सोचता है कि अगर वो अपनी मॉम को मरने देगा तो सब कुछ बिल्कुल ठीक हो जाएगा वो अपनी स्पीड से भाग कर उसी पास्ट के टाइम में पहुँच आता है जिब उसने टमेटो कैचप को अपनी मॉम की बास जाता है जहां पर सब कुछ बिल्कुल ठीक हो चुका था अब अगले दिन उसके डैट की कोट में पेशी थी जहां पर वकील को एक वीडियो मिलती है यह उस वक्त की थी जब बैरी की मॉम की मौत हुई और उसके डैट टमेटो कैचप लेने मार्किट में आई हुए थे तब कुछ बैरी नहीं किया था उसीने टमेटो कैचप को ओपर वाली शेल्फ पर रखा था इसके बाद बैरी को बैट में की कॉल आती है जो कहता है कि मैं तुमसे मिलने आ रहा हूँ बैरी जब उससे मिलने चाता है तो वो कोई और आदमी था बैरी कहता है इस दुनिया का असल बैट मैं कहा पर है वो कहता है मैं ही बैट मैं हूँ इसका मतलब हुआ ये था कि बैरी अभी भी अपने असल टाइम में वापिस नहीं आया था क्योंकि उसने कैचप की बाटल को उसकी असल जगा पर नहीं रखा था और इसी वज़ा से उसकी किसमत तुबारा बदल ग अब बैरी दा फ्लेश कैसे निकल पाएगा इस दुन्या से तो इसी के साथ इस मुवी की कहानी यहीं पर खत्म जाती है